नमस्कार दोस्तों, मेरा आप सभी को राम राम स्वागत है, हमारे यूट्यूब चैनल कन्या राश्य वालों में तो आज एक ऐसे छुपे हुए दुश्मन की सच्चाई हम आपको बताएंगे जो आपके मौत की योजना बना रहा है, मित्रों में तीन लोग शामिल हैं, जिस से आपना जाने कई समय अंजान थे, आज इस हकीकत को हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं, सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में जैबालाजी महाराज अवश्य लिख दीजिएगा, तो ली दोस्तों आप सभी को हम बता देते हैं, बड़े ध करने का वक्त अब आ गया है, अब आप अपनी शुरुवात करें, मित्रो, स्त्रोत और मार्ग दर्शन प्राप्त होने के बाद भी आप आगे क्यों नहीं बढ़ पा रहे हैं, आप क्यों एक ही जगह रुके हुए हैं, यह जानने की कोशिश करनी होगी, और पिछली बातें यानि की भूत काल को छोड़ना थोड़ा सा मुश्किल लगेगा, लेकिन बातें पीछे छूटने के बाद ही नई बातों को जीवन में आना संभव होता है, इसलिए मित्रो आपको भूत काल को भूल कर अपने भविश्य की ओर ध्यान देना है, पैसों से संबंधित बातों म आपको स्थिर्ता लाना मुश्किल लगेगा, लेकिन चिंता करने से कोई बात नहीं है, क्योंकि थोड़े से प्रयासों से और थोड़े समय के बाद ही पैसों में स्थिर्ता आएगी, आपके द्वारा किया गया काम ही आगे की प्रगती के लिए राह बना सकता है, यदि बैठे रहेंगे तो मित्रो बैठे बिठाए कुछ भी नहीं रहता है, अपने काम पर पूरा ध्यान देने की कोशिश करें, थोड़ी सी महनत करें और पार्टनर की बातों से आप प्रेरित होकर आप अपने जीवन में नए परिवर्तन लाने की कोशिश आपके द्वारा की जाएगी क्योंकि पार्टनर आपको अच्छी तरह से जानता है, वह जानता है आपके लिए क्या सही है, क्या गलत है, क्या भला है और क्या बुरा है। इस लोग आपको स्वार्थी समझने की गलती कर सकते हैं। लोगों को ऐसा लगेगा कि आप केवल अपने मतलब के लिए सोचते हैं, अपने स्वयम के लिए ही करते हैं, तो उन पर ध्यान न दें। होती है, तब तक रिलेशन्शिप की बातों को आगे न बढ़ाएं। हडबड़ी में यदि आपने आगे बढ़ा दी और स्थिर्ता तो उसमें है ही नहीं, तो ऐसे में रिष्टे बिगड़ेंगे आपको। मित्रो ध्यान रखना है कि आपके द्वारा ली गई रिस्क की वजह से आपके लिए आगे बढ़पाना संभव हो जाता है। जब आप रिस्क लेंगे तभी आगे बढ़ेंगे और आपके द्वारा किये गए प्रयतनों को मित्र का साथ प्राप्त होगा। मित्रो के द्वारा ही आपको जीवन में परिवर्तन भी दिखेगा और आगे बढ़ने की प्रिरणा भी देखेगी। मित्रों के साथ एवं उनके अलावा भी कोई महत्वपूर्ण व्यक्ति आपके जीवन को पूरी तरह से बदल सकता है. मित्रों काम से संभंधित जो अवसर प्राप्त हो रहे हैं, उन पर ध्यान दें और नए अवसर बनाने की कोशिश करें. अपनी मानसिक स्थिती और जीवन में संतुलन, यदि आप बना कर रखेंगे तो जीवन में बहुत आगे जाएंगे. रिलेशनशिप से संभंधित बातों की चर्चा पार्टनर के साथ बिलकुल सोच समझ कर करें, क्योंकि ऐसा करना आपके लिए बहुत जरूरी है. गले की खराश तकलीफ दायक रहेगी, थ थोड़ा सा सतर्क रहे. आपके मन में जो बुरे विचार उत्पन हो रहे हैं, उन्हें पूरी तरह से दूर करें. जो तरह तरह के विचार आपके मन में आते हैं, जैसे कि आप अत्यंत दुखी हैं, या आपको लगता है कि आप कुछ कार्य नहीं कर पा रहे हैं, उन्हें मि अधिकारियों की आपके काम पर कड़ी नजर रहेगी। काम की क्वालिटी पर ध्यान दे मित्रो। क्योंकि काम की क्वालिटी पर आप जब तक ध्यान नहीं देंगे, काम बिगड़ता जाएगा। आपको बता दें कि वरिष्ठ अधिकारियों की आपके काम पर कड़ी नजर ह पार्टनर और लव लाइफ से संबंधित कन्फ्यूजन जो है वह दूर हो सकता है तो अपने विचारों की वजह से खुद को और ज्यादा तकलीफ में बिलकुल न डाले पेट से संबंधित दिक्कत को दूर करने के लिए खान पान पर बारीकी से ध्यान देना होगा क्योंकि जब तक आप अपना ध्यान खान पान पर नहीं देंगे दिक्कतें आती रहेगी मानसिक तकलीफ से आप गुजर तो रहे हैं लेकिन अभी सतर्क रहें वरना बहुत बड़ी हाने आपको हो सकती है अपनी मानसिक तकलीफ को, अपनी मानसिक स्थिती को आपको सुधारना होगा यह तकलीफ जल्द ही दूर हो सकती है तो परिस्थिती से न भागते हुआ आपको केवल हौसला बनाए रखना है परिस्थिती से भागेंगे तो आपको कोई भी लक्षे हासिल नहीं होगा कि quality पर इसका असर न हो, इस बात का ध्यान रखना होगा और relationship से संबंधित बातों का निर्णय लेने के लिए यह समय ठीक नहीं है। कि आपके उपर दबाव ज्यादा है। आप यदि सकारात्मक सोच रखेंगे, अच्छा सोचेंगे, स्वयम की सुनेंगे, तो सकारात्मक आपको अनुभव होगा। काम से संबंधित बातों पर focus रखें और relationship में बिल्कुल भी जिद न करें। के अनुसार समय बिता पाएंगे। मित्रो कहते हैं कि संगत का असर जल्दी दिखाई देता है। जीवन में आप आगे बढ़ना चाहते हैं तो सफल लोगों के साथ रहने की कोशिश करें और उत्साह बनाए रखें। काम के जरिये भले ही बड़ी आर्थिक आवक प्राप्त न हो लेकिन मिल रहे पैसों से संबंधित प्रगति की वजह से स्थिर्ता भी बनी रहेगी। मित्रो, मित्रो, अपनी परिस्थिती बदलने की वजह से आप ठका हुआ महसूस करेंगे। परिस्थिती बदलेगी, समय बदलेगा, विचार भी बदलेंगे। थोड़ा विचार करके योजना बनाएं और खुद की गलतियों का भी अवलोकन करें। आप यह भी देखें कि आप स्वयम कहां पर गलतियां कर रहे हैं। मित्रो, बता दें कि अगले कुछ समय में आपके जीवन में जो परिवर्तन आएगा और जिन बातों का बदल नहीं सकते, उनको अपनाने की समता आपको बरहानी होगी। मित्रो, करियर से संबंधित बातों पर पूरी तरह से ध्यान देने की आवश्यक्ता है। और बात करें, इस माह आर्थिक परिस्थिती की तो आर्थिक परिस्थिती को सुधारना संभव हो सकता है। थोड़े से प्रयत्न बरहाएंगे तो जीवन में सब कुछ अच्छा होगा और लव लाइफ से संबंधित जो समस्याएं आपको तकलीफ दे रही हैं, उन्हें सुलजाने के लिए विचार जरूर करें। पार्टनर और रिलेशन्शिप के लिए विश्वास बनाए रखें और आपको बता दे मित्रों कि नींद ठीक न होने की वजह से आपको कमजोरी हो सकती है। इस बात का भी ध्यान रखिए कि अपनी परिस्थिती का ठीक से अंदाजा लगाएं, नहीं तो आप भटक सकते हैं। केवल लक्षे पर ध्यान बनाए रखना होगा। जिन्दगी में जो लक्षे आपने तय किये हैं, उन पर ध्यान बनाए, वरना आपको हानी हो सकती है। और जिन लोगों का साथ आप चाहते हैं, जरूरत के अनुसार आपको मिलता रहेगा। यदि आप चाहते हैं कि आप लोगों से मदद मांगे, तो बेजिजक मांग लीजिए। जितनी अधिक सकारात्मकता रहेगी, समस्याओं को सुलजाना उतना आसान हो सकता है। और करियर से संबंधित जो गलतियां आपने की हैं, उन्हें बदलने का मौका आपको मिलेगा, जिसकी वजह से अपेक्षा के अनुसार आपको प्रगती मिलेगी। आपको बता दे मित्रों कि जिस निर्णय की वजह से आप दुविधा में हैं, जो निर्णय आप नहीं ले पा रहे थे, वह दुविधा दूर हो सकती है। इस वजह से आपका उत्साह बढ़ा हुआ रहेगा। लेकिन आपको बता दें कि सकारात्मक लोगों के साथ समय बित दोनों ही सफल होते हैं, फिर चाहे परिस्थिती कैसी भी हो। काम के विस्तार के लिए स्किल्स को बेहतर बनाने की कोशिश करें। यह काम के विस्तार के साथ साथ काम की वजह से आपको प्रसिध भी मिल सकती है। नए व्यक्ति के साथ हो रहे परिचय की वजह से लव लाइफ सम्भंधित उम्मीद जाग सकती है। और आपको बता दे मित्रों कि पेट सम्भंधित विकारों को दूर करने के लिए आयुवरेद की सहायता लें। मित्रों, इस बात का भी ध्यान रखिए कि डर की वजह से अपनी परिस्थिती को समझ नहीं पा रहे हैं। आपको यह डर अंदर ही अंदर खाय जा रहा है। मित्रों, इस कारण जीवन में क्या करना है यह भी समझ नहीं आएगा। तो अपने विश्वास को बनाए रखने के लिए प्रार्थना और ध्यान करने की आवश्यक्ता है। आपको अंदर से खुद को मजबूत बनाने की बहुत जरूरत है। अपने काम और स्किल्स की वजह से प्राप्थ हुए यश को टिकाई रखना संभव है और काम पर ध्यान बनाए रखें। मित्रों, जी हाँ, अप जिंदगी आपकी परीक्षा लेने वाली है। मित्रों, सेहत में सकारात्मक बदलाव जरूर नजर आएगा, लेकिन सकारात्मक बदलाव के साथ साथ सकारात्मक सोच भी रखनी है। किसी भी प्रकार की रिस्क लेकर खुद का नुकसान नहो, इस बात का ध्यान रखने की आ महौल होगा, समय सकारात्मक व्यतीत होगा, जिन कामों को आपने अधूरा छोड़ा है, उनमें बदलाव करने की जरूरत है। उनमें यदि आप परिवर्तन लेकर आते हैं तो आपके लिए लाभदायक रहेगा। मित्रों, आज का दिन आपके लिए व्यर्थ के वाद अधिक स्थिती की कमजोरी के कारण धन की कमी का सामना करना पड़ सकता है। आपको जीवन साथी का सहयोग वसानिध्य भरपूर मात्रा में मिलेगा। अपमान से परेशान रहने के कारण अपने पिताजी से कुछ समस्याओं को लेकर बात चीत कर सकते हैं। आगे ध्यान से सुनना। व्यापार में काम करने से पहले अपने काम में पारंगत। लोगों की मदद जरूर लें। आपको बता दें कि लव लाइफ से संबंधित किसी विप्रकार का बढधा निर्णा आपको बिलकुल नहीं लेना है। केवल आपकी क्या पेक्षाएं हैं उस पर नजर ब कदलती हुई नजर आएगी। जीवन में बढ़ रही भाग दो डॉट की वजह से व्यक्तिगत बातों पर ध्यान दे पाना संभव नहीं है। मित्रो क इसी एक बात पर ठिके रहना होगा। क्योंकि जो व्यक्ति किसी एक बात पर ठिके रहता है वही व्यक्ति जीवन में प्रयत्न करते रहे हैं वह आपको आज नहीं तो कल लेकिन मिलेगा जरूर अपने काम की तुलना अन्य लोगों के साथ करना और केवल खुद की ही बातों को जरूरत सा ये अधिक ध्यान देने की वजह से काम से जुड़े लोग आपसे दूर रहे नंगे। मित्रो अपने अ साइयम बनाएं रखने की आवश्यक्ता है थोड़ा सा आपको धैरे रखना है जो लोग आपके आइडिया कॉपी करने की को शिश कर रहे हैं ऐसे लोगों की वजह से ही आपको बेचैनी महसूस हो सकती है तो बेकार के विच आरों में खुद को न उलजहा कर जीवन ओ कर रखें मित्रों काम से संबंधित नई बा तेन सीखने की शुरुवात होगी आपको अपने आसपास रह रहे लोगों के साथ किसी भी सिरकार के वाद विवाद में न पढ़ड़ें आप यदि किसी नए काम को लेकर कुछ प्रयास कर रहे थे तो उनमें आपको निराशा हा स्वास्थ ये संबंधित समस्याएं आपको परेशान तो करेंगी लेकिन आपको उनसे घह बराने की आवशक्ता नहीं है व्यापार में आपको मनमुता बिकलाब न मिलने से आप थोड़ा परेशान रहेंगे सप्ताह के उत्तरार्ध में आपको अपने कारोबार को आगे ब हके पूर्वार्ध में ही बहप्रतीक्षित शुब समाचार मिल सकता है सेहत सनातन धर्म में पूजा पाठ में कपूर का इस तेमाल किया जाता है आरती में कपूर जलाने से पूजा एस फल मानी जाती है वास्तुशास्तर के अनुसार कपूर का प्रयोग नकारात्मक शक्ति प्रत्येक दिन सुभह स्नान कर साफ वस्त्र धारन करें इस के बाद कपूर जलाएं और भगवान की प्रा अर्थना करें इससे जल्द जौब लगने के यह ओग बनते हैं वास्तुशास्तर के अनुसार कपूर और तेजपत्ता को एक साथ जलाने से जौब और बिज नेस मे तरक्की मिलती है अगर आप नकारात्मक शक्तियों का सामना कर रहे हैं तो सोते समय तकिये के न इचे एक कपूर का टुकड़ा रखें माना जाता है कि इस उपाय को करने से मानसिक स्थिती में सुधार होता है और घर की सभी तरह की नकारात्मक शक्तियों का नाश होता है इ माता रानी को अर्पित करें। तो फिर आप बहुत पच्ताओगे। मित्रो, गुरुजी का यह ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। तो मित्रो, इस वक्त की समय सीमा में आपको जो भी करना है, बहुत सोच समझ कर करना है। छोटी-छोटी चीजों की और कदम बढ़ाने की शुरुवात आप कर सकते हैं, साथ ही में आप। मित्रो जिस सकारात्मक परिस्थिती का लंबे अर्से से वेट कर रहे थे, वही सकारात्मक परिस्थिती इस वक्त बनने वाली है। लेकिन समय थोड़ा सा सामान्य से ही बीतेगा। महत्वपूर्ण लोगों से आपके कांटेक्ट बन जाएंगे जो की फाइदे मंद होंगे। मित्रो घर के सदस्य की उपलब्धी से माहोल बहुत खुशनुमा रहेगा। बता देते हैं कि आपके घर का कोई व्यक्ती किसी ऐसे मुकाम पर स्थान पाने में सफल रहेगा, जिससे घर का पूरा माहोल ही बदल जाएगा। मित्रो नजदी की यात्रा भी हो सकती है, जो की बहुत फाइदे मंद होगी, और यात्रा के दौरान आपको अपनी चीजों की देख भाल स्वयम करनी है। मित्रो ज्यादा जोखिम लेकर आपको यात्रा पर नहीं निकलना है। गुस्से और जिद्धी स्वभाव पर नियंत्रन रखना बहुत जरूरी है क्योंकि आप में। मित्रो जो गुस्सा है। गुस्सा इंसान का सबसे बढधा शत्रू होता है। आप जितना ज्यादा गुस्सा करेंगे वरिष्ट, पीठी उतनी बिगढ़ेगी। घर का बढधा सदस्य नाराज हैं, तो माफी मांग लें, क्योंकि माफी मांगने से आप छोटा नहीं हो जाएंगे। मित्रो, माफी मांगने और जुकने से रिष्टे मित्रों बच जाएंगे। इंकम में कमी और आपके खर्चे ज्यादा हो सकते हैं। तो मित्रों, जिससे आप थोड़ा सा परेशान भी रहेंगे, नौकरी या बिजनेस में किसी बात को लेकर विवाद हो सकता है, इसलिए संयम की परिभाशा आपको सीखनी होगी। मित्रो, यानि कि संयम रखना होगा। काम करने के तरीकों में कुछ परिवर्तन लेकर आएं और शेयर मार्केट में बहुत ज्यादा सावधानी से निवेश करें। हवा बाजी में तीर नहीं छोड़ना है। सरकारी नौकरी पेशा लोगों को एक्स्ट्रा काम करना पड़ सकता है और घर में सुख शान्ति का माहौल रहेगा। मित्रो, प्रेम प्रसंगों में मधुर्ता रहेगी। मानसिक और शारीरिक ठकान दूर करने के लिए थोड़ा समय प्रकृति के नस्दीक बिताएं और मेडिटेशन भी अवश्य करें। वहीं मित्रो, पुराने अच्छे कर्मों की वजह से आपको लोगों से मदद मिलेगी और पैसों से संबंधित चिंता दूर करने के लिए आपको रास्ता मिलेगा। सकारात्मक्ता बनी रहेगी और निर्णय लेने से पहले परिणामों के बारे में गहराई से विचार करें। यदि करियर से संबंधित अगर मित्रों कोई दबाव बना रहेगा तो आप उसमें सही निर्णय नहीं ले पाएंगे। युवा लोग गलत संगती और बुरी आदतों से दूर रहें और बिजनस में महिलाओं को अच्छे मौके मिलेंगे। शेर्स और स्टाफ मार्केट में निवेश करने के लिए समय ठीक है। नौकरी और बिजनस में काम करने के तरीकों को बेहतर बनाएं और आपसी तालमेल से वैवाहिक संबंध अच्छे होंगे। मित्रों, आफेर्स के मामले में आप भाग्यशाली रहेंगे। थोड़ा सा प्रतिकूल मौसम रहेगा जिसका प्रभाव आपके स्वास्थय पर पड़ेगा। तो लापरवाही न करें और अपने लाइफ स्टाइल को रुटीन जीवन को व्यवस्थित बना कर रखें। साथ ही आप सभी को बता देते हैं कि अपने सपनों को वास्तविक्ता का रूप देने का समय अब आ गया है। सपने जो देखे थे अब उन्हें पूरा करने का। मित्रों समय है। कमाई बढ़ाने के लिए आपके द्वारा प्रयत्न किये जाएंगे। फिलहाल मेहनत करने का समय है इसलिए काम के अलावा अन्य बातों पर ध्यान बिलकुल ना दें। आपको सही लोगों का साथ मिलेगा। सही लोगों का साथ मिलने से आप बहुत आगे बढ़ेंगे। आज के दिन आर्थिक स्थिती को लेकर थोड़े चिंतित नजर आएंगे। अगर कोई व्यक्ति आपकी कुछ ज्यादा ही प्रशंसा कर रहा है तो आपको थोड़ा सा सतर्क रहना चाहिए। आज आप कोई महत्व पूर्ण निर्णय लेने में सक्षम रहेंगे और कहीं निवेश करने के लिए भी समय अनुकूल है परन्तु इस से संबंधित कोई कार्य करने से अनुकूल है। मित्रो किसी अनुभवी व्यक्ति की सलाह और मार्गदर्शन अवश्य लें और आज के दिन मित्रों से अच्छा तालमेल बनाते हुए चलना होगा। आपकी मानसिक उर्जा चरम पर रहेगी। साथ ही जिन कारियों के लिए आप प्रयास कर रहे थे आज उनके प्रयासों का शुब परिणाम मिलेगा। आज का दिन सामान्य रूप से व्यतीत होने वाला है। अपनी कोई भी महतवपूर्ण बात किसी के साथ शेर न करें। अन्यथा कोई आपकी बातों का फाइदा भी उठा सकता है। कुछ समय बच्चों के लिए भी निकालना जरूरी है और पू साथ ही, मित्रो, आज आप कुछ नया करने की कोशिश कर सकते हैं और घर में कोई मांगलिक कारिक्रम का आयोजन हो सकता है। ऐसा लगेगा मानो भाग्य साथ नहीं दे रहा है। अकेलापन महसूस हो सकता है और आपको भविश्य के लिए पैसे जमा करने चाहिए। बच्च आप अविवाहित हैं तो जल्द ही आपको कुछ अच्छी सूचना मिल सकती है। साथ ही, मित्रो, किसी भी कोट के संबंदित मामले को आज स्थगित रखें। साथ ही, रुपईये के मामले पर किसी पर भी विश्वास न करें। सारे निर्णय स्वयम ही लें और किसी पुरा परवाही की वजह से कोई महत्वपूर्ण काम या वस्तू खो भी सकती है। किसी से बात करते समय आपको विनम्र स्वभाव का प्रयोग करना चाहिए और आज का दिन उतार चड़ाव भरा रहेगा।